floor cleaning disinfectant होता क्या है? क्या इससे हम सिर्फ गंदगी ही साफ करते है? नहीं, floor cleaning disinfectant गंदगी के साथ साथ bacteria जैसे germs भी मारता है market में मिलने वाले floor cleaning disinfectants काफी महेंगा होता है पर अगर आप इसे अपने ही घर में बना सके और वो भी आधे दाम में तो कैसा रहेगा? अक्षर एक्जीम लाया है floor cleaning disinfectant making chemical kit जिसे इस्तमाल करके आप अपने ही घर पे floor cleaning disinfectant बना सकते हैं इस वीडियो में हम फूरा procedure और इससे related सारी जानकारी देंगे तो प्लीज इस वीडियो को end तक देखिए ताकि कोई भी चीज आप से छूट ना जाए तो फिर चलिए शुरू करते हैं हाई फैंस मेरा नाम निर्मलिया बोस है आज हम इस वीडियो में floor cleaning disinfectant के बारे में बात करेंगे अगर आप से floor cleaning disinfectant के बारे में पूछा जाए तो आपके दिमाग में सबसे पहले किस product का ख्याल आएगा साइड सी बात है आप सबसे पहले ऐसे products के बारे में ही सोचेंगे अब सोचिए अगर आपको market में available ऐसे products के आधे धाम में घर पे ही floor cleaning disinfectant बना सके तो कैसा होगा आप सोच रहे होंगे कि ऐसे कैसे होगा ऐसा हो सकता है अक्षर केम आपके लिए लाया है floor cleaning disinfectant making chemical kit जिसको इस्तवाल करके आप market में available किसी भी product के आधे दाम पे घर पे ही floor cleaning disinfectant बना सकते हैं इस वीडियो में आगे चलके हम आपको घर पे floor cleaning disinfectant बनाने के सारे procedure step by step explain करेंगे दोस्तो यही है अक्षर केम का special chemical kit जिसके सहारे आप आराम से एक floor cleaning disinfectant घर पे बना सकते हो इसमें 6 पुड़ाक आते हैं यह है अक्षर केम alkaline powder इसके साथ है अक्षर केम disinfectant यह है अक्षर केम फोमिंग एजेंट और इसके साथ आपको मिलेगा लेमन फ्रेक्नेंट और यल्लो कलर तो अब हम आपको दिखाएंगे कि floor cleaning disinfectant बनाते कैसे तो सबसे पहले आपको चाहिए होगा दस लीटर डिस्टिल वाटर हमने कंटेनर में दस लीटर डिस्टिल वाटर डाल दिये है मार्केट में आपको यह आराम से मिल जाएगा और अगर आपको ऑनलाइन और करना है हमारे अक्षर केम शॉप से तो उसका लिंक हम बाद में वीडियो के एंट पर दे देंगे तो यह है दस लीटर डिस्टिल वाटर सबसे पहले हम मिलाएंगे alkaline powder यह 200 ग्राम है आपको यह मिलाना है दोस्तों हमने डाल दिया alkaline powder और अब हम इसको पांच मिनिट तक मिक्स करेंगे यह प्रोड़क्ट को सोफी बना देता है ताकि यह दिखने में अच्छा लगे आप जब alkaline powder को मिलाएंगे तो इसमें हो सकता है कि अंदर आपको थोड़ा बहुत ग्यानियूस कर जाता तो alkaline powder तो मिक्स हो गया अब हमें इसमें डिसिंफेक्टेंट डालना है यह दाइसोग्राम का पैक है अक्षर केम का और हमें यह पूरा डालना है डिसिंफेक्टेंट मेंली अक्टिव इंग्रेडियेंट है सल्यूशन का इसे हम सिवेज याफिट डस्बिन में जो कच्रा पड़ा होता है उसके जो गंदगी वाला बदबू आता है उसको खटाने के लिए भी इस्तिमाल कर सकते हैं तो हमने डाल दिया पूरा इसको हम लगबक 5 मिनिट तक इसको मिलाएंगे ताकि यह पूरी तरीके से मिक्स हो जाए इसमें आप देख सकते हैं थोड़ा सा जाग भी आ रहा है इसमें और इसको मिलाते जाएंगे अच्छे से मिलने तक तो अब देख सकते हो कि डिसइनफेक्टेंट इसमें मिक्स हो गया रहा है और अब हम इसमें अक्शर केम तरफेक्टेंट डालेंगे यह बेसीकली सर्फेस में जो गंदगी होती है उसको साफ कर के लिए इस्तमाल होता है और इसको अब हम मिलाएंगे अच्छी तरीके से और लगभग 5 मिनिट तक मिलाएंगे ताकि यह अच्छी तरीके से मिक्स हो जाए इसके अंदर पहले जब आप इसको डालेंगे तो यह थोड़ा जेल फॉर्म दिखेगा इसमें पर जैसे आप इसको मिलाते जाएंगे तो वह जेल फॉर्म सेल्यूशन में मिक्स हो जाएगा यह प्रॉपर्टी भी है कि इसको मिलाने से जाग आता है और इस जाग को और भराने के लिए हम अब इसमें अक्षर केम फोर्मिंग एजन डालेंगे यह 100 ग्राम का आता है आपको यह पूरा डालना है कि हम इसको मिलाएंगे पांच मिनिट तक अब देख सकते हो जाग कापी बढ़ गया इसमें तो अब देख सकते हैं फोर्मिंग एजन मिक्स हो गया इसमें अब हम इसमें डालेंगे अक्षर केम का लेमन फ्रेग्नेंट ताकि एक अच्छा सा खुश्बू आए इससे और अब इसको अच्छे से मिलाना है इसमें लगभग मांच मिनिट तक पर से हमने तो लेमन फ्रेग्नेंट यूज किया है पर आप कोई और फ्लेवर भी यूज कर सकते हैं जो आपको पसंद हो जैसे कि लवेंडर हो गया पाइन हो गया और भी काफी सारे फ्लेवर्स है तो लेमन फ्रेग्नेंट भी मिक्स हो गया इसमें अब हम इसमें मिलाएंगे अक्षर केम का यल्लो कलर यह 50 ग्राम का है ताकि इसको हम एक यल्लोईश लुक दे सके आप देख सकते हो इसका कलर बिल्कुल बजार में जैसे मिलता है वैसे ही आया है इसका कलर और स्मेल भी बहुत ही बढ़िया है आपको ऐसे इसको मिक्स करना है अच्छे तरीके से यह आपका होम मेट फ्लॉर क्लिनिंग डिस्थे त्यार है हम मंग उठाके कि और देख सकते कि इत्का ज्ठार कितना साफ में तो ये आपका हो हम मेट तो त्यार हो गया है इसको युँद आई से कंटेनर में्ट फनेंट लेड़के ट्रांस्वर employ कर सकते हैं आप बल्क में 10 लिटर बनाके ऐसे कंटेनर में स्टोर कर सकते हैं इसको ताकि आप इसको हाउसोल्ड परपर्स या फर्दर बिजनेस में भी इस्तमाल कर सकते हैं यह एक कंसेंट्रेटेड फॉर में तयार हुआ है इसको आप फर्दर डिस्टिल वाटर के साथ वान इस्टो वान रेशियो में मिलाके और भी डाइलूट कर सकते हैं आप इस फ्लोर क्लीनिंग डिसिंफेक्टेंट मेकिंग केमिकल किट और इस रेडिमेट सल्यूशन को अनलाइन अक्षर शॉप से परचेस कर सकते हैं और इसके लिए आपको लॉग इन करना पड़ेगा अगर आप होलसेल बिजनेस करने के लिए बल्क में परचेस करना चाहते हैं तो हमारे पास 50 लिटर और 200 लिटर के बल्क पैकेज़ेस में भी फ्लोर क्लीनिंग डिसिंफेक्टेंट अवेलेबल है इसको आप मार्केट में सप्लाई करके लगभग 50 परतीशत तक का प्रॉफिट मार्जिन अर्ण कर सकते हैं अगर आप हमें किसी भी जानकारी के लिए कॉंटेक्ट करना चाहते हैं तो इस वीडियो के एंड पे दिये हुए कॉंटेक्ट नंबर पे आप हमें कॉंटेक्ट क झाल